नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार कितने घंटों के लिए बची हुई है, ये अब सवाल खड़े हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि एनडीए की सरकार, बीजेपी की सरकार जो चल रही है बिहार में, वो कभी भी गिर सकती है। जी हाँ, बड़ी खबर बिहार से आ रही है। बिहार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, इसकी चर्चा हम लगातार कर रहे हैं। आपको बता रहे थे कि किस तरीके से डिप्टी सीएम ने ही मोर्चा खोला हुआ है। बीजेपी और जेडीयू के बीच में विभागों के बंटवारे के को लेकर टकराव की स्थिति बनी हुई है। अब ऐसे में एनडीए के एक और दल ने मोर्चा खोल दिया है और बड़ा दावा भी कर दिया है। अमित शाह से सीधी मांग कर दी है। अमित शाह को उन्होंने साफ-साफ ये संकेत भी दे दिए, बताया जा रहा है कि अगर आप हमारी मांगों को नहीं मानेंगे तो हम इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाएंगे। बताया तो यह भी जा रहा है कि हम इंडिया गठबंधन में जाएंगे तो वहां पर हमें सीएम का पद मिल रहा है। ये भी बातें सीधे तौर पर कह दी गई है अमित शाह को। अब किस तरीके से बिहार में टकराव की स्थिति बनी हुई है, बीजेपी हाईकमान परेशानी में नजर आ रहा है, इसको हम आगे विस्तार से आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि किस तरीके से बीजेपी बिहार में फंस गई है और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार भी फंसे हुए नजर आ रहे हैं। जैसा कि लगातार हम आपको बता रहे हैं, लगातार हम इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि बीजेपी और जेडीयू के बीच में टकराव की स्थिति बनी हुई है। विभागों के बंटवारों को लेकर गृह मंत्रालय पर नीतीश कुमार ने दावा ठोक दिया है। बीजेपी कह रही है कि हमें भी गृह मंत्रालय चाहिए, हमें ही गृह मंत्रालय चाहिए, हमें सामान्य प्रशासन चाहिए। लेकिन जेडीयू का यह कहना है कि आप वित्त ले लीजिए, शिक्षा ले, ले लीजिए, स्वास्थ्य ले लीजिए, लेकिन गृह मंत्रालय हमारे पास रहेगा। अब इसीलिए टकराव की स्थिति है। बैठकों का दौर जो है वो शुरू हुआ, बैठकें हुई, लेकिन बताया जा रहा है कि पांच तारीख तक जो है, पांच फरवरी तक मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, उसके बाद विभागों का बंटवारा होगा। अभी इस पर स्थिति जो है वो साफ नहीं हो पाई है। अब ऐसे में सवाल कई बड़े खड़े हो रहे हैं और जो एनडीए के घटक दल है, अब उन्होंने आवाज उठानी शुरू कर दी है। उन्होंने तो सीधे मांग कर दी है कि यह पहली बार हो रहा है। इससे पहले हमने आपको अपने ही स्पेशल रिपोर्ट में बताया था और यह दिखाया था कि किस तरीके से अब तक का यह सबसे बुरा दौर है नीतीश कुमार के कार्यकाल का, जहां पर अगर देखा जाए अट्ठाईस तारीख को उन्होंने अट्ठाईस जनवरी को शपथ ली है और आज दो तारीख को तीन तारीख तक जो अगर देखा जाए तो उन्होंने अभी तक विभागों का बंटवारा नहीं किया है। और अगर देखा जाए तो छह सात दिन में जिस तरीके से स्थिति बनी हुई है बिहार में, उससे ये दिखाई दे रहा है कि बीजेपी और जेडीयू के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है। सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा तो पहले से ही नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। ऐसे में नीतीश कुमार ने जब पहले मांग की थी कि सुशील मोदी को डिप्टी सीएम बनाया जाए तो बीजेपी ने उसे खारिज कर दिया। बीजेपी ने उस मांगों को मानने से इनकार कर दिया जो भी नीतीश कुमार ने अपनी मांगे रखी थी कि लोकसभा और विधानसभा का चुनाव एक साथ करवा दिया जाए। ये सारी मांगे नीतीश कुमार की थी और बीजेपी ने सब कुछ दरकिनार किया। और उसके बाद अब नीतीश कुमार ने यह कहा है कि गृह मंत्रालय हमें चाहिए। अब इसी पर उन्होंने दावा ठोक दिया है, बात यहीं पर फंस गई है।
बीजेपी और जेडीयू के बीच में ठनी हुई है। अब इसी बीच हमने भी मोर्चा खोल दिया है। जी हां, जीतन राम मांझी जिनका नाम लगातार चर्चा में था, जब नीतीश कुमार अपने आप को ना तो वो एनडीए का बता रहे थे और ना ही ये बता रहे थे कि वो इंडिया में है, उस वक्त जीतन राम मांझी का नाम सबसे ज्यादा उछाला जा रहा था, क्योंकि बीजेपी भी उन्हें मनाने में जुटी हुई थी। सम्राट चौधरी उनके घर पर पहुंचे हुए थे और दूसरी तरफ राहुल गांधी ने भी उनसे फोन पर बातचीत की थी, ऐसी भी खबरें आई थी। बताया तो यहां तक गया कि लालू यादव ने उन्हें पहले डिप्टी सीएम और उसके बाद सीएम पद भी ऑफर कर दिया कि तेजस्वी यादव को डिप्टी सीएम बना देंगे, आपको सीएम बना देंगे। इस तरीके का ऑफर जब उन्हें दिया गया था तब भी उन्होंने कहा कि हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रहेंगे। हालांकि वो विचार इस पर कर रहे हैं और इसीलिए इस तरीके से उनका उनकी बयानबाजी आई है। क्या बयानबाजी आई है और किस तरीके से एनडीए में बड़ी फूट पड़ी है वो आगे आपको सुनाएंगे। जीतन राम मांझी ने क्या कुछ कहा है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन आप समझिए कि बिहार में जो बीजेपी ने तोड़फोड़ की सरकार बनाई है वो अब किस तरीके से गिरती हुई नजर आ रही है। जनता का जो मत है वो तो उनके साथ नहीं है, और लेकिन जो तोड़फोड़ की राजनीति वो कर रही है, जो ऑपरेशन लोटस चलाकर जो सरकार बनी है, अब वो भी गिरती हुई नजर आ रही है। अब ऐसे में सबसे बड़ी बात जो कही है वो जीतन राम मांझी ने कही है। उनका कहना है कि इंडिया गठबंधन वाले तो हमें सीएम का पद ऑफर कर रहे हैं, और ये बात सीधे तौर पर उन्होंने अमित शाह से की है। उन्होंने सीधे तौर पर बताया कि दिल्ली तक ये बात पहुंच गई है, लेकिन उधर से कोई संकेत नहीं आया है कि ये पॉजिटिव है या निगेटिव है। जो कुछ भी मैंने कहा है वो ठीक है, वो मान रहे हैं, नहीं मान रहे हैं, अभी इस पर संशय की स्थिति बनी हुई है, कुछ भी साफ नहीं हो पाया है, लेकिन मैं इंतजार कर रहा हूं क्या कुछ होता है। लेकिन जीतन राम मांझी ने जो ये बात कही, जो मीडिया में ये खबरें चलाई जा रही हैं कि जीतन राम मांझी ने कहा है कि उधर हमें सीएम का पद ऑफर हो रहा था और इधर दो मंत्रालय नहीं मिल पा रहे हैं। जी हाँ, मंत्रालय को लेकर ही नाराजगी जीतन राम मांझी ने व्यक्त की है। उनका कहना है कि निर्दलीय का एक विधायक है और निर्दलीय एक विधायक को मंत्रालय एक मिल रहा है, लेकिन हमारे चार विधायक हैं, एक एमएलसी है, हम पांच हैं, हमें दो मंत्रालय चाहिए ही चाहिए और हमने इस पर दावा ठोक दिया है। अब आगे क्या कुछ होता है ये देखना होगा, लेकिन इस पर उन्होंने दावा ठोका है। इसका मतलब यह है कि जीतन राम मांझी कभी भी पाला बदल सकते हैं और जैसे ही जीतन राम मांझी लालू यादव के साथ जाएंगे, जैसे ही आरजेडी को वो समर्थन देंगे, उसके बाद नजारा कुछ और होगा। तो जो तेजस्वी यादव कह रहे थे, जो लालू यादव कह रहे थे कि बिहार में अभी असली खेला होना बाकी है, अभी असली खेला होगा, तो अब उस पर सबकी निगाहें टिकी हुई थी। कुछ लोगों को तो ये भी लग रहा था कि ठीक है, बिहार में बीजेपी ने सरकार बना ली है, अब तो लोकसभा तक जो चुनाव है तब तक तो सरकार चलेगी ही, उसके बाद क्या कुछ होता है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन लोकसभा चुनाव से पहले ही जो सरकार चल रही है वो गिरती हुई नजर आ रही है। और ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि जो सूत्रों के हवाले से खबरें आ रही हैं और जिस तरीके से नेता बयानबाजी कर रहे हैं उसी से कयास लगाए जा रहे हैं।
एनडीए की सरकार कितने घंटों तक चलती है, कितने दिनों तक चलती है, ये तो आने वाले दिनों तक देखना होगा। आने वाले जो घंटे हैं वो बताएंगे। पल पल में क्या कुछ बदल रहा है उसकी अपडेट हम आपको पहुंचा रहे हैं और बता रहे हैं कि जीतन राम मांझी, जिन्हें बड़ा ऑफर लालू यादव ने दिया था कि आप आइए, हमारे साथ आइए, हम आपको मुख्यमंत्री का पद देंगे, उन्होंने बड़ा बयान दिया है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, चलिए आपको सुनाते हैं और इसके साथ ही आगे आपको बताएंगे एक बड़ा खुलासा बिहार को लेकर हो रहा है। सबसे पहले जीतन राम मांझी का यह बयान सुनिए।
मंत्रिमंडल का पूर्ण गठन नहीं हुआ है, ये कोई अनहोनी बात नहीं है। बहुत बार ऐसा हुआ है कि प्रथम मंत्रिमंडल का गठन होता है, मुख्यमंत्री एक या दो या तीन लोगों के साथ जो शपथ ग्रहण करते हैं, उसे दस दिन पंद्रह दिन के बाद अपना एक्सपेंशन होता है। एक बात जो नहीं हुई है वो हमको भी लगता है कि शायद ये पहला बार है कि मुख्यमंत्री शपथ ग्रहण कर लिए, आठ मंत्रियों का भी उन्होंने वोट दिलवाया, लेकिन विभाग अभी तक शायद नहीं बटा है। तो विभाग बढ़ जाना चाहिए था और बाकी सारा विभाग मुख्यमंत्री के पास होता, फिर जब नया ओथ होता सब लोगों का तो फिर उसी तरह से विभाग बढ़ जाता। तो ये नहीं हुआ है, लेकिन ये स्वेच्छा है हमारे मुख्यमंत्री का और भला बुरा सब वो समझते हैं, तो उनकी स्वेच्छा है, तो इस पर हम लोग कुछ कह नहीं सकते हैं। लेकिन जैसा कि सुन रहे हैं कि अगला पाँच तारीख को मंत्रिमंडल का विस्तार होगा और होगा तो निश्चित है कि उस दिन जरूर विभागों का भी बंटवारा होगा। तो 28 तारीख को मौन ओथ लिया है उन्होंने और 5 तारीख को यदि दूसरा मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो ये बहुत ज्यादा समय इसको नहीं कहा जा सकता है। इसलिए इस पर कोई प्रश्न उठाना मैं समझता हूँ उचित नहीं है।
पेच कहाँ फंसी हुई है सर?
पेच फंसने की बात नहीं है, कुछ सुविधा असुविधा की बात है। जैसे सुना था कि पहले ही हो जाता, लेकिन राज्यपाल महोदय कहीं बाहर जा रहे हैं और आपने देखा है कि 10 तारीख से पहले विधानसभा की
तो आपने सुना जीतन राम मांझी ने विभागों के बंटवारे को लेकर किस तरीके से बड़ा बयान दिया और राज्यपाल कहीं और जा रहे हैं, वक्त जो है वो ज्यादा लग रहा है। इस तरीके से जब उनसे सवाल पूछा जा रहा था तो वो किस तरीके से एक तरफ बीजेपी के साथ वो अभी है, अभी वो गठबंधन में है, तो किस तरीके से बातों को गोलमोल कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अब उनका ये भी कहना है कि मंत्रालय जब निर्दलीय को एक दिया गया तो हमें क्यों दो नहीं दिए जा रहे हैं, इसको लेकर उनका बड़ा बयान आया है। और बताया जा रहा है कि उनका यह भी कहना है कि उधर अगर इंडिया गठबंधन में वो जाते हैं तो उन्हें सीएम पद मिलेगा, लेकिन यहां पर उन्हें दो मंत्रालय नहीं दिया गया। और इसकी बातें जो है, जो कुछ भी उनके मन में था वो बात उन्होंने अमित शाह तक पहुंचा दी है, लेकिन उधर उधर से अभी तक कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आई है। उन्होंने आगे क्या कहा है चलिए आपको सुनाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही बड़ा बयान है, सुनिए।
आई थी तो निश्चित होता कि पहले मंत्रिमंडल विस्तार हो जाता। लेकिन महामहिम बाहर जा रहे हैं, दस ग्यारह को बाहर रहेंगे तो ग्यारह को रात में आएंगे तो बारह को होगा विधानसभा सत्र प्रारंभ होगा। तो वैसी परिस्थिति में ग्यारह के पहले ये मंत्रिमंडल का विस्तार स्वाभाविक है, लेकिन मुख्यमंत्री ज़्यादा इसमें सचेष्ट हैं और जैसा कि मुझे मालूम हो रहा है कि पाँच तारीख को ही मंत्रिमंडल का अगला विस्तार हो जाएगा और उसी दिन विभागों का बंटवारा भी हो जाएगा। रही बात हमारी, तो हम शुरू से कह रहे हैं कि निर्दलीय एक विधायक हैं, उनको आप एक मंत्रालय देते रहे हैं, आज भी दिया। और हम पांच विधायक हैं, चार एमएलए और एक एमएलसी, तो हमको कम से कम दो मंत्री जरूर चाहिए। तो इस लाइन पर हम बात किया है, माननीय मुख्यमंत्री से भी बात किया है, नित्यानंद राय जी से भी बात किया है, अमित शाह जी से भी कि भाई हमको एक विभाग और आप दीजिए। उन लोगों ने कोई स्वीकारात्मक या नकारात्मक बात नहीं कही है, इसलिए हमको उम्मीद है कि हमको एक विभाग और मिलेगा और हम समझते हैं कि एक विभाग मिलेगा तो बहुत अच्छा रहेगा और हमको मगध में काम करने में, सामाजिक सामंजस्य को स्थापित करने में हमको बड़ी सुविधा होगी, इसलिए हम एक विभाग और मांगे।
तो आपने सुना, जीतन राम मांझी ने साफ तौर पर मीडिया में आकर यह बयान दिया है कि एक और विभाग उनके द्वारा मांगा गया है। अब आप समझ सकते हैं कि अगर बीजेपी की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, अमित शाह से उनकी बातचीत हुई है, अगर अमित शाह ने इस पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी है तो फिर उन्हें ये मीडिया में आकर बयान देने की जरूरत क्या पड़ी, जब उन्हें उम्मीद ही थी कि बीजेपी उन्हें विभाग एक और दे देगी, उन्हें एक और मंत्रालय सौंप दिया जाएगा। और अगर अमित शाह उनकी बात मान, मान लेते हैं तो फिर उन्हें, मुझे नहीं लगता कि मीडिया में इस तरीके से किसी भी चीज को लेकर चर्चा करने की जरूरत पड़ी। लेकिन अब यहां पर साफ तौर पर दिख रहा है कि बीजेपी उन्हें विभाग नहीं देना चाहती, ये बात उन्हें पता है, इसीलिए अब आकर उन्होंने मीडिया में यह बड़ा बयान दिया है और शायद वो ये मन बना रहे हैं कि वो अब इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाएं। अब जिस तरीके से बीजेपी भारत जोड़ो न्याय यात्रा से डरी हुई है और जगह जगह पर जहां जहां जिन जिन राज्यों में भारत जोड़ो न्याय यात्रा पहुंच रही है, वहां वहां पर या तो पहले या उसके बाद में जो तोड़फोड़ कर रही है बीजेपी और किसी न किसी तरीके से तोड़फोड़ करके अपना फायदा उठाने की कोशिश कर रही है और भारत जोड़ो न्याय यात्रा को कमजोर करने की कोशिश कर रही है, अब उसमें उसे कहीं ना कहीं विफलता मिलती हुई नजर आ रही है। भले ही उसने बिहार में सरकार बना ली, लेकिन वो सरकार कितने घंटे तक, कितने दिन तक चलेगी, इस पर अभी संशय है। और झारखंड में भले ही उन्होंने हेमंत सोरेन को जेल में डाल दिया, लेकिन सरकार जो गिराने की कवायद शुरू हुई थी, जो एक ऑपरेशन लोटस की चर्चा हो रही थी, जो उनकी टीम पहुंची हुई थी अमित शाह की झारखंड में बताया जा रहा था, वो पूरी तरीके से नाकाम हुई है, वो पूरी तरीके से फेल हुई है और इंडिया गठबंधन की झारखंड में बड़ी जीत हुई है, जीत हुई है और अब बिहार में भी इसी तरीके से स्थिति बनती हुई नजर आ रही है।
जीतन राम मांझी अगर पाला बदलते हैं और जिस तरीके से उनकी बयानबाजी है, कयास लगाए जा रहे हैं कि वो पाला बदलने वाले हैं, तो बिहार की स्थिति कुछ ही घंटों में, कुछ ही दिनों में कुछ और हो सकती है। तो देखते रहिए dblive, तमाम अपडेट आपको dblive से मिलती रहेगी। मैं आंचल आपसे चाहूंगी जाने की इजाजत।